का दिन आप कह सकते हैं शुरुआत बेहद मजबूत थी, ग्लोबल क्यूज सपोर्टिव थे और मजबूत अंश हमने देखे मार्केट के, लेकिन जैसे जैसे दिन बढ़ रहा है या फिर दोपहर चढ़ रही है, मुनाफा वसूली हावी हुई है। तो क्या होगी क्लोजिंग की रणनीति और क्लोजिंग के लिहाज से कौन सा लेवल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये समझना जरूरी है। वीरू, आज कोशिश तो हमने की कि बाईस आठ सौ की तरफ एक तेजी का अटेम्प्ट लें, थोड़ा सा चूक गया उस लेवल से मार्केट, और अब की मुनाफा वसूली कैसे पड़े?
हर्षिता, गुड आफ्टरनून। देखिए हर्षिता, आज सुबह भी जब हम बात कर रहे थे सुबह सुबह सात बजे मॉर्निंग कॉल में, मैं बेस्ट केस में आज के लिए बहुत ऊपर का टारगेट लेके नहीं आया था। बेस्ट केस में एट टू सेवन, लेकिन उससे पहले मैंने एक पॉइंट कहा था, एक ऐसा पॉइंट है जहां पे आपको अपने लॉन्ग ट्रेड्स को चेक करना पड़ेगा, चाहे आप वो कल के हों या फिर आज के। उस सुबह पॉइंट क्या था? सुबह डायरेक्टर साहब रेजिस्टेंस की प्लेट लेके आएगा। पहली पहली जो मैंने प्लेट आज स्क्रीन पर रखी थी हर्षिता, वो थी बाईस सात सौ ग्यारह पे ट्रेड चेक, सॉरी सात सौ छियासठ और सात सौ तिरानवे। कमेंट्री के निचले भाग में मैंने एक, एक लाइन लिखी थी, please check your trade at seven sixty six and seven ninety three. Harshita, सुबह फर्स्ट हाफ का हाई था 765.6 और सेकंड हाफ का हाई है 768, यानी अभी तक 766 का वो पिवट पॉइंट क्रॉस नहीं हुआ है। ज़्यादा जोर मेरा इसी बात पे था कि इस बाजार ने ज़्यादा रिवॉर्ड आपको डिप पे दिया है, ना कि किसी गैप अप को चेज करने में। आज एक सब्सटेंशियल गैप अप था, चेज करने का मतलब नहीं था। मेरा सारा जो एम्फेसाइज था या फिर जो झुकाव था हर्षिता, वो डिप पे बाय करने को था। और मेरा अभी भी ये मानना है क्लोजर टू आई थिंक जो ट्रेजेक्ट्री है ना, आई मीन बाईस छः सौ उन्नीस और बाईस पाँच सौ अठासी, उसके कुछ देर पहले Nifty वहीं उसके बेहद नज़दीक गया था। ये एक बेस्ट जोन है इस ट्रेड को पिक करने के लिए। मैं ऊपर की तरफ लॉन्ग ट्रेड पिक करने में कोई इच्छुक नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि ये वीकली कॉन्ट्रैक्ट जो कि कल एक्सपायर होगा, इसमें बाईस आठ सौ का, उसके बाद बाईस नौ सौ, उसके बाद तेईस हज़ार, ये तीन कॉल राइटर्स के गढ़ हैं। इसमें जाके ट्रेड को पिक करना ये अकलमंदी नहीं होगी। ट्रेड हमें पिक करना है अपने पुट राइटर्स के गढ़ में, और वो क्या है? बाईस छः सौ उन्नीस और बाईस पाँच सौ अठासी। मैं अभी भी कहूँगा, अगर आपने ट्रेड लॉन्ग साइड पे पिक किया है closer to that base one जो कि हमने सुबह डिस्कस किया है, तो लॉन्ग रहिए, बट किसी भी सर्कमस्टेंसेस में याद रखिएगा इस लॉन्ग को अगर आपने सुबह या फिर अब पिक किया है तो 788, 750 की ट्रेजेक्टरी में बुक कर लीजिएगा। मैं अभी भी हर्षिता बहुत हायर लेवल से ट्रेड के इच्छुक नहीं हूँ। अगर आपको फिर Nifty को बाय करना होगा तो प्लीज़ नोट करके रख लीजिए बाईस छः सौ उन्नीस या फिर करीब करीब बाईस पाँच सौ अठासी की रेंज में। मैं अभी भी इस बात को लेकर बहुत आश्वस्त नहीं हूँ कि ये पुल बैक बहुत चलेगा कि नहीं चलेगा। 619 की पॉसिबिलिटी मेरे को लग रही है।
क्यों, मैं आपको दिखाता हूं। आपके स्क्रीन पे छह स्ट्राइक्स आएंगी हर्षदा, और इस छह स्ट्राइक्स पे आप देखिए अभी भी कॉल राइटर्स काबिज हैं, जहां पे वो ग्रिप ले रहे हैं वो है बाईस आठ सौ, बाईस सात सौ के क्लस्टर। आपके स्क्रीन पे इंट्राडे बिल्डअप आएंगे, देखिए बाईस सात सौ पे छप्पन लाख, बाईस आठ सौ पे अड़तालीस लाख, ये इंट्राडे बिल्डअप है। और बाईस छः सौ पचास की पुट पर इतना स्ट्रॉन्ग बिल्डअप नहीं है, लेकिन बाईस छः सौ की पुट में आप जरा आउटस्टैंडिंग वाई देखिए हर्षदा, वो है करीब करीब सतासी लाख का। तो आपका बाय जोन क्या है? सिक्स थ्री जीरो। आपका बाय जोन क्या है? फाइव एट एट। मिले तो मिले, नहीं मिले तो नहीं मिले, कोई दिक्कत की बात नहीं, खाली बैठेंगे। मैंने सुबह भी कहा था डिप को बाय कीजिएगा without any fear, but not exacted higher levels. फिर मैं मेंशन कर रहा हूं सिक्स थ्री जीरो फाइव एट एट नया एंटर करने का जोन होगा। Nifty bank, Nifty bank आज हमारे लेवल्स के मुताबिक चला हर्षदा, और सुबह सुबह इसने वो सारी ट्रेजेक्टरीज को छू लिया, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा अब ट्रेड के बारे में वकालत करने का वक्त है नहीं हर्षदा। मैं यहाँ पे कोई ट्रेड रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पे अब इस वक्त चल रही है अनवाइंडिंग, अनवाइंडिंग चल रही है। और आप स्क्रीन पे जरा प्लीज़ एक बार Nifty Bank लेके आइए, अड़तालीस सात सौ चार। अगर हमको मिलता है एक बार फिर से अड़तालीस पाँच सौ की ट्रेजेक्ट्री, तब मैं इसको लेने की कोशिश करूंगा, अदरवाइज मैं किसी ढंग के स्टॉक फ्यूचर को पकड़ लूंगा। क्योंकि अगर आप इस वक्त के स्टैट्स को देखें, आपकी स्क्रीन पे आएंगे अड़तालीस आठ सौ, अड़तालीस नौ सौ और उनचास हज़ार, ये तीनों की तीन स्ट्राइक्स जो हैं कल के एक्सपायरी पॉइंट ऑफ व्यू से हैवी कॉल राइटिंग विटनेस कर रही हैं। अड़तालीस नौ सौ पे बाईस लाख का, उनचास हज़ार पे लगभग लगभग आप देख लीजिए सोलह सत्तावन का, सतासी का। पुट राइटर्स अगर कहीं पे बहुत स्ट्रांगली बैठे हैं तो वह है अड़तालीस छः सौ, अड़तालीस पाँच सौ की ट्रेजेक्ट्री, यानी आपका ट्रेड पिक री एंटर करने का जोन होगा हर्षदा अड़तालीस छः सौ, अड़तालीस पाँच सौ पचास, अड़तालीस पाँच सौ, not exacted this price. मैं दोनों ही इंडस्ट्रीज पे थोड़े से और डिप का इंतजार करूंगा हर्षदा, अगर मुझे लॉन्ग पिक करनी है एज ऑफ नाउ नहीं। अच्छा एक बात कहूँ हर्षदा, इस क्लोजिंग में जो मैं अमूमन स्टॉक स्पेसिफिक समरी देता हूँ, आप रखिए नज़र पावर स्टॉक पे, चाहे वो टाटा पावर हो, चाहे वो एनटीपीसी हो, चाहे वो सीईएससी हो कैश का, इन तीन काउंटर्स में ऑप्शंस और कैश के स्टैट्स बहुत ही स्ट्रांग हैं। मेरा फोकस रहेगा पावर स्टॉक्स पे हर्षदा, टाटा पावर, एनटीपीसी और सीईएससी, ये तीन स्टॉक्स।
ओके, तो पावर कंपनियां।